हेलो बच्चा लोग, welcome back to the advanced problem series. ये अपना क्वेश्चन नंबर टू है फ्रॉम the chapter capacitor, और इस सीरीज में हम लोग एडवांस लेवल के प्रॉब्लम्स ही डिस्कस करते हैं in great detail, specially the concepts. ठीक है, तो चलिए सवाल को एक बार हम लोग पढ़ लेते हैं। Two identical parallel plates capacitors A and B are connected in series through a battery of EMF V volt as shown in the figure. तो आपके सामने ये दो आइडेंटिकल कैपेसिटर्स है, दोनों का जो प्लेट एरिया है वो हमें सवाल में स्मॉल ए दे रखा है और इनके बीच का जो सेपरेशन है वो हमें स्मॉल डी दे रखा है। ठीक है, फिर हमसे कहता है कि ये जो बी वाला कैपेसिटर है, बी वाला कैपेसिटर है, इसका जो दोनों प्लेट्स है they are separating, they are moving away from each other at a constant rate of V. When the separation of the plates in B is 2D, then the rate of work done on the battery is this much. तो हमें इस स्मॉल एन की वैल्यू बतानी है। ठीक है, तो ये सवाल बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन इस सवाल को सिर्फ फॉर्मूले के बेसिस पे ना सॉल्व करके अच्छे से समझते हैं कि पहली बात तो सवाल में हमसे ये क्यों कह रहा है work done on the battery, work done on the battery rather than asking work done by the battery. तो ये on the battery by the battery में डिफरेंस क्या है, और सवाल को फिर हम लोग समझेंगे, अच्छे से फील करके समझेंगे। ठीक है, तो आपको ये बात समझ में आना चाहिए, पता होना चाहिए कि अगर आपके पास इस तरीके से लेटेस्ट से कोई बैटरी है, ठीक है, and charge is moving like this from lower potential to higher potential, in this case work done is called done by the battery, work is done by the battery. ठीक है, और एक पॉजिटिव वर्क डन होता है। लेकिन अगर चार्ज आपको इस तरीके से मूव करे from higher potential to lower potential, we say work is done on the battery, work is done on the battery. ठीक है, और वो वर्क क्या होगा, that is simply Q into potential difference, that is V. ठीक, तो क्या इस सवाल में ऐसा हो रहा है कि चार्ज इस तरीके से मूव कर रहा है? Is it happening really? ठीक है, वो हम चेक कर सकते हैं। शुरुआत में दोनों कैपेसिटर के प्लेट्स का जो सेपरेशन वो आपको स्मॉल डी है। ठीक है, तो कुछ चार्ज पूरे सिस्टम पे स्टोर्ड है, लेकिन आप अगर आप अगर इस प्लेट को दूर लेते जाएंगे, मान लीजिए कि अब ये प्लेट यहाँ पे आ गया है, ठीक है, प्लेट जो है मूव करके इधर आ चुका है, तो डी इंक्रीज किया है, separation between the plates has increased, और अगर separation between the plates increase करेगा तो कैपेसिटर की वैल्यू तो घटेगी ना, कैपेसिटेंस जो है वो तो घटेगा, क्योंकि डिनोमिनेटर में आपका वो डी होता है। तो अगर डी इंक्रीज करेगा तो आपका सी की वैल्यू डिक्रीज करेगी, इसका मतलब ओवरऑल सिस्टम पे जो चार्ज स्टोर्ड है वो आपको डिक्रीज कर रहा होगा। यानी कि शुरुआत में अगर छः कूलम था तो कुछ समय बाद शायद 5.9 कूलम हो गया, फिर कुछ समय बाद 5.8 कूलम हो गया। इसका मतलब कंटिन्यूसली 0.1 कूलम 0.1 कूलम यहां से निकल निकल के आ रहा है और इस तरीके से मूव कर रहा होगा, which is moving from positive terminal to negative terminal. That is why the question is asking work done on the battery. ठीक है, ओके, तो एक बारी ये फील आपको समझ में आ गया है, समझ में आ गया कि सवाल में हो क्या रहा है, तब सॉल्व करना उतना मुश्किल नहीं हो जाता है। ठीक है, नॉट सिर्फ खाली फॉर्मूला नहीं लगाना है, समझना है कि सवाल में चल क्या रहा है। That is the key thing to crack the exam like IIT JEE advance papers. चलिए, तो मान लेते हैं कि किसी का, uh, किसी भी टाइम टी पे, मान लेते हैं किसी टाइम टी पे बी, बी Capacitor के प्लेट का जो सेपरेशन है वो आपको एक्स है, वो आपको एक्स है, है कि नहीं। समय शून्य पे अगर हम, हमसे कोई पूछेगा तो एक्स की वैल्यू डी के बराबर थी, है कि नहीं। शुरुआत में दोनों प्लेट्स का बीच का सेपरेशन डी था, लेकिन किसी जनरल टाइम टी पे वो डिस्टेंस एक्स हो चुका है, यानी कि डी प्लस समथिंग। ठीक है, तो अब हम लोग इस सिस्टम का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस लिख सकते हैं, right. At general time t, at time t C equivalent क्या हो जाएगा, this is going to be C A C B, दोनों आपको सीरीज में है, C A plus C B. तो क्या हम सी ए की वैल्यू लिख सकते हैं? लिख सकते हैं जनाब, A epsilon naught upon D multiplied by A epsilon naught upon X whole divided by A epsilon naught upon D plus A epsilon naught upon X. ठीक है, तो एक ए एप्सिलॉन not तो कट कर सकते हैं इस तरीके से। न्यूमरेटर में आपके पास होगा A epsilon naught upon X into D upon X plus D divided by X D. तो ये एक्स डी एक्स डी अपना कट जाएगा and you are left with C equivalent आपका आ जा रहा है, बड़ा सिंपल सा वैल्यू निकल के आया है A epsilon naught upon X plus D. ठीक है, अब समझिए, तो किसी टाइम टी पे सिस्टम का सी इक्विवेलेंट इतना है, तो उस टाइम टी पे पूरे सिस्टम पे जो आपको चार्ज स्टोर्ड है क्यू की जो वैल्यू होगी that is C equivalent multiplied by V, which is nothing but A epsilon naught multiplied by V upon X plus D. ठीक, तो किसी टाइम टी पे इतना चार्ज है, राइट, किसी टाइम टी पे इतना चार्ज है, तो थोड़े से टाइम बाद यानी कि डी टी टाइम बाद, डी टी टाइम बाद जो पूरे सिस्टम पे चार्ज होगा वो होगा आपको कुछ Q minus D Q. D Q charge वहां से निकल के बैटरी में एंटर कर रहा होगा। So what is that dQ charge that has flown in dt time? What is that dQ charge flown in dt time? In dt time वो हम निकाल सकते हैं। इसको डिफरेंशिएट कीजिए तो आपको आ जाएगा कि dQ charge flowing through the battery in dt time is equal to how much? Right hand side को डिफरेंशिएट कीजिए, ये आपको आ जाएगा A epsilon naught voltage upon denominator तो आपका स्क्वायर हो जाएगा, एक नेगेटिव साइन भी आएगा, है कि नहीं। One upon X plus D को आप जब डिफरेंशिएट करेंगे तो minus one upon X plus D का whole square multiplied by D X by D T हो जाएगा, D X by D T हो जाएगा। और हमें सवाल में D X by D T velocity के फॉर्म में दे रखा है। ये हमें, ये जो वी है वो क्या है, रेट ऑफ सेपरेशन क्या है, basically D X by D T तो है, ठीक है। अच्छा, तो हमें ये पता चल गया है कि in D T time, in D T time जो डी क्यू चार्ज फ्लो कर रहा है, what is that D Q charge? D T को उधर ले जाइए, राइट। तो आप इसे, अच्छा इस वाले को भी लिख दीजिएगा स्मॉल we, है ना, you can write this as small v. तो ये आपको हो जाएगा माइनस ए एप्सिलॉन, और हमें मैग्नीट्यूड पता है, we are just interested in magnitude, right. तो A epsilon naught V small v, इस d x by d t को लिखा small v upon x plus d का whole square multiplied by d t, इस वाले डी टी को राइट साइड ले गए। तो डी क्यू चार्ज में डी, डी टी टाइम में इतना चार्ज फ्लो कर रहा है, इतना चार्ज फ्लो कर रहा है, ठीक है। So what is the work done on the battery, right, what is the work done on the battery? जब डी क्यू चार्ज फ्लो करता है तो जो एक छोटा सा वर्क डन हो रहा है, D W work done, that is basically charge flown multiplied by potential difference, potential difference. तो यहाँ से आपको डी डब्ल्यू आ जाएगा, इस पूरे टर्म को वी से फिर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आपको हो जाएगा A epsilon naught V square small v upon x plus d का whole square multiplied by d t. और इस डी टी को अगर आप डिनोमिनेटर में दोबारा से लिख दे तो आपसे सवाल में यही पूछा गया था रेट ऑफ वर्क डन, यानी कि ये तो फॉर्मूला हो गया, लेकिन हमसे एक स्पेशल पोजीशन पे पूछ रहा है कि जब x की वैल्यू टू डी हो जाती है उस क्षण पे, उस मोमेंट पे what is the rate of work done. तो x की जगह अगर आप टू डी पुट कर दे, है ना, यहाँ पे x की जगह टू डी पुट कर दीजिए, तो ये आपको हो जाएगा A epsilon naught voltage square velocity divided by three D का whole square which is nine D square. आप कंपेयर करेंगे तो आपको यहाँ से समझ में आएगा कि एन की वैल्यू नाइन है, नाइन है, ठीक है। तो अब आप में से कुछ सोच सकते हैं कि सर यहाँ पे इतना सब कुछ करने का क्या ही जरूरत था, Q is equal to C equivalent into voltage आपको दिया हुआ है, तो आप सिंपली वर्क डन को लिख सकते थे Q into V, यानी कि C equivalent multiplied by V square, और फिर इसे D W by D T कर देते, आंसर आ जाता। कोई बात नहीं, सेम आंसर आएगा, सब कुछ सही है, लेकिन फील मिसिंग है, फील मिसिंग है कि आप कैसे जस्टिफाई कर रहे हो इस बात को। तो ये जो D Q D Q charge का जो फ्लो करना है वो आपको प्रॉपर फील दिला रहा है कि आ-, हमने कैसे रिजल्ट लाया, ठीक है। I hope आपको ये पूरा सवाल समझ में आया है, ये कॉन्सेप्ट भी समझ में आया होगा, राइट। चलिए हम लोग मिलते रहेंगे ऐसे और सवालों में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।